ଶିକ୍ଷା କ୍ଷେତ୍ର ଉପରେ କିପରି ସକାରାତ୍ମକ ପ୍ରଭାବ ପକାଇବ union budget webinar को संबोधन करुଛନ୍ତି प्रधानमंत्री narendra modi।
अब आपको अपने प्रयासों से इस इंटेंट को जमीन पर उतारना है। आज विश्व मातृभाषा दिवस भी है। मातृभाषा में शिक्षा बच्चों के मानसिक विकास से जुड़ी है। अनेक राज्यों में स्थानीय भाषाओं में मेडिकल और टेक्निकल education की पढ़ाई शुरू हो चुकी है। अब सभी शिक्षाविदों की ये विशेष जिम्मेदारी है कि स्थानीय भारतीय भाषाओं में बेस्ट कंटेंट और उसके Digital वर्जन के निर्माण को गति दी जाए। भारतीय भाषाओं में ये e content internet, mobile phone, TV और रेडियो के माध्यम से सभी के लिए एक्सेस हो, इस पर काम करना है। भारतीय sign language में भी हम ऐसे पाठ्यक्रम विकसित कर रहे हैं जो divyang युवाओं को सशक्त कर रहे हैं। इसमें भी निरंतर सुधार करते रहना बहुत जरूरी है। Digital टूल्स, Digital कंटेंट को कैसे बेहतर तरीके से डिलीवर किया जाए, इसके लिए हमें टीचर्स को भी ऑनलाइन ट्रेन करने पर जोर देना होगा। साथियों, डायनामिक स्किलिंग आत्मनिर्भर भारत के लिए और ग्लोबल टैलेंट डिमांड के लिहाज से भी बहुत अहम है। पुराने जॉब रोल्स जिस तेजी से बदल रहे हैं, उनके अनुसार हमें अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड को तेजी से तैयार करना होगा। इसलिए एकेडमिया और इंडस्ट्री को मिलकर प्रयास करने की जरूरत है। Digital ecosystem for skilling and livelihood, DESTACK e portal और ई स्किलिंग लैब की जो घोषणा बजट में की गई है, उसके पीछे यही सोच है। साथियों, आज tourism industry, drone industry, animation और कार्टून इंडस्ट्री, डिफेंस इंडस्ट्री, ऐसी इंडस्ट्री पर हमारा बहुत अधिक फोकस है।
इन सेक्टर्स से जुड़े मौजूदा उद्योगों और स्टार्टअप के लिए हमें ट्रेन्ड मैन पावर की आवश्यकता है। एनिमेशन, विजुअल इफेक्ट, गेमिंग और कॉमिक, इस सेक्टर के विकास के लिए टास्क फोर्स का गठन इसमें बहुत मदद करने वाला है। इसी तरह अर्बन प्लानिंग और डिजाइनिंग देश की जरूरत भी है और युवाओं के लिए अवसर भी है। आजादी के अमृत काल में भारत अपने अर्बन लैंडस्केप को ट्रांसफॉर्म करने की तरफ तेजी से बढ़ रहा है। इसलिए एआईसीटीई जैसी संस्थानों से देश की ये विशेष अपेक्षा है कि इससे जुड़ी पढ़ाई और ट्रेनिंग में निरंतर सुधार हो। साथियों, education sector के द्वारा हम आत्मनिर्भर भारत के अभियान को कैसे सशक्त करेंगे, इस पर आप सभी के इनपुट्स देश के काम आएंगे। मुझे विश्वास है कि हम सभी के साझा प्रयासों से बजट में तय लक्ष्यों को हम तेजी से लागू कर पाएंगे। मैं ये भी कहना चाहूंगा कि हमारी प्राथमिक शिक्षा है, गांव तक अनुभव ये आ रहा है कि स्मार्ट क्लास के द्वारा, एनिमेशन के द्वारा, दूर सुदूर लॉन्ग डिस्टेंस education के द्वारा, या हमारी जो नई कल्पना है कि वन क्लास वन चैनल, गांव तक हम अच्छी क्वालिटी की शिक्षा का प्रबंध कर सकते हैं। बजट में इसका प्रावधान है, हम इसको लागू कैसे करें? आज जब हम बजट को लेकर के चर्चा कर रहे हैं तो आज अपेक्षा ये नहीं है कि बजट कैसा हो, क्योंकि वो तो हो गया। अब अपेक्षा आपसे ये है कि बजट की जो चीजें हैं वो जल्दी से जल्दी हम सीमलेसली नीचे लागू कैसे करें। आपने बजट का अध्ययन किया होगा, आप फील्ड में काम करते हैं, बजट और आपके काम और education डिपार्टमेंट की, स्किल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की अपेक्षाएं, इन तीनों को मिला करके अगर हम एक अच्छा रोड मैप बना देते हैं, हम टाइम बाउंड काम की रचना कर देते हैं। हमारे यहां हमने, आपने देखा होगा बजट हमने करीब एक महीना प्रीपोन कर दिया। पहले बजट 28 फरवरी को होता था, अब हम इसको 1 फरवरी को ले गए। क्यों?
तो बजट एक अप्रैल से लागू हो उसके पहले बजट पर हर कोई डिटेल व्यवस्था कर ले, ताकि एक अप्रैल से ही बजट को हम धरती पर उतारना शुरू कर सकें, हमारा समय बर्बाद ना हो। और मैं चाहूंगा कि आप लोग उसमें काफी, अब जैसे आपने देखा होगा, ये ठीक है, कुछ चीजें ऐसी हैं जो education डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई नहीं है। अब देश ने सोचा है कि बहुत बड़ी मात्रा में सैनिक स्कूलों को हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल की ओर आगे बढ़ेंगे। अब सैनिक स्कूल कैसे हो, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल क्या होगा, डिफेंस मिनिस्ट्री उसके लिए बजट देने वाली है, तो सैनिक स्कूल जो है बनेंगे उसके टीचर की स्पेशल ट्रेनिंग कैसे होगी। आज जो हमारे टीचर्स ट्रेनिंग की व्यवस्थाएं हैं उसमें सैनिक स्कूल के टीचर्स की स्पेशल ट्रेनिंग, क्योंकि उसमें फिजिकल पार्ट भी होगा, उसको हम कैसे कर सकेंगे। उसी प्रकार के sports, हमारे देश में इस ओलंपिक के बाद sports ने एक विशेष आकर्षण पैदा किया है। स्किल की दुनिया का ये विषय तो है ही है, खेल जगत का भी है, क्योंकि टेक्निक, टेक्नोलॉजी, इसने भी अब sports में बहुत बड़ी जगह बना ली है। तो हम जब ये सोचते हैं उसमें हमारा कोई रोल हो सकता है। क्या कभी हमने सोचा है जिस देश में नालंदा, तक्षशिला, वल्लभी, इतने बड़े शिक्षा संस्थान, आज हमारे देश के बच्चे विदेश पढ़ने के लिए मजबूर हो।